Hello super Indians, मेरा नाम है प्रशांत और Ms Marvel जहां से शुरू हुआ था यानी एक टीन ड्रामा से, वो फाइनली अब लास्ट दो एपिसोड में एक सीरियस टर्न ले चुका है। जहां लास्ट एपिसोड में कमाला की लाइफ रिस्क पे थी अगर वो जिन की हेल्प नहीं करती है, तो इस एपिसोड में रिस्क अपने पूरे अर्थ पे आ चुका है। तो अगर अब तक किसी ने ये शो नहीं देखा था तो अब उन्हें स्टार्ट कर देना चाहिए क्योंकि स्टोरी फाइनली सीरियस टर्न ले चुका है। तो अब तक तो इस शो में विलन्स है क्लैंडेस्टीन्स, जो कि दूसरे डिमेंशन से आए हुए जिन हैं, और कॉमिक्स में भी शो की ही तरह क्लैंडेस्टीन्स का ओरिजिन लगभग यही था कि जिन जो हैं वो कई सालों से अर्थ पे सर्वाइव कर रही एक सीक्रेट सुपर ह्यूमन फैमिली है। इसका मतलब है कि जो हमें शो में दिखाए जा रहे हैं उसके अलावा भी कई सारे क्लैंडेस्टीन्स हो सकते हैं एमसीयू में, जो आगे जाके बड़े स्केल पे सुपर ह्यूमन टीम की तरह काम करें। रेड डैगर्स इतने सालों से इन्हीं क्लैंडेस्टीन्स को रोकने की ट्राई कर रहे थे, जिसका यही मतलब निकलता है कि ये फैमिली एक वक्त पे और भी बड़ी होगी और शायद अभी भी हो। उसके अलावा शो में हमें बताया गया कि जो नूर है, यानी जो जिन के डिमेंशन की पावर है, जैसे कॉस्मिक एनर्जी है marvel में, उससे बना एक पर्दा हमारे डिमेंशन को उनके डिमेंशन से अलग करती है और जिन उन बैंगल्स का इस्तेमाल करना चाहते हैं उस पर्दे को हटा के हमारे दुनिया को खत्म करके उनके खुद का दुनिया बनाने को। और Ms Marvel के अंदर जो नूर है उससे वो बैंड चैनलाइज करता है, जिसे अभी भी क्लैरिफाई नहीं किया गया है कि क्या ये marvel का नेगा बैंड है या नहीं। बाकी शो में ऐसा कुछ नहीं छुपाया गया है जो marvel फैंस को समझ ना आए। इवन अब तक मून नाइट की तरह इस शो को बाकी एमसीयू से उतना कनेक्ट करने को फोर्स भी नहीं किया गया, जो कि काफी अच्छी बात है। फिर भी अगर ईस्टर एग्स की बात करें तो वेल नाम से marvel में एक सुपर हीरो भी है जो अपनी बॉडी को किसी भी टाइप के गैस में चेंज कर सकती है। तो अब बात करते हैं पार्टीशन की, जो अब तक तो शो में कुछ इस तरह से नहीं दिखा गया है कि किसी को ऑफेंड कर दे, और एंडिंग में जो पूरा सीन दिखाया गया है, और अगर सच बोलूं तो उस सीन से अगर किसी चीज की याद आई है तो वो है गदर मूवी के स्टार्ट वाला सीन। पर यहां ऐसा फील होता है कि एपिसोड के एंड में कमाला पार्टीशन के टाइम पे शिफ्ट हो गई है, मतलब पास्ट में चली गई है। पर मुझे जहां तक लगता है कि जैसे वो अपने विजन्स में ट्रेन को बार बार देख रही थी, तो हो सकता है कि आयशा की सारी यादें उस बैंगल में रिकॉर्डेड हैं और उन मेमोरीज से कंस्ट्रक्टेड एक विजन को अपनी कमाला एक्सपीरियंस कर रही है। तो ये कोई टाइम ट्रैवलिंग नहीं है, पर शायद अब हम आयशा से मिल पाएंगे और इस बैंगल के बारे में और जान पाएंगे नेक्स्ट एपिसोड में। वैसे अब तक तो Ms Marvel कॉन्स्टेंटली बेटर से बेटर होता ही जा रहा है और फाइनली एक्शन और डेथ के साथ उन्होंने सीरियस टर्न ले ही लिया है, जहां एमसीयू का पूरा वर्ल्ड अब खतरे में है और एमसीयू ने फिर से एक फेमस एक्टर को ले लिया एक क्विक रोल के लिए, पर अब तो उसकी आदत सी हो गई है। शायद ही किसी ने उम्मीद किया होगा कि farhan akhtar ज्यादा टाइम के लिए नहीं दिखेगा, बट नो प्रॉब्लम। रही बात रेटिंग्स की, तो ये एपिसोड पर्सनली मुझे पहले वाले तीनों एपिसोड से बेटर लगा, तो इस एपिसोड को हम देंगे eight point five out of ten.
तो गाइस ये था हमारा आज का वीडियो जहां पे हमने क्विकली बात की आज के Ms Marvel के एपिसोड के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों का शेयर जरूर करें। साथ ही कमेंट करके हमें ये बताएं कि आप इस एपिसोड को कितना रेट करना चाहेंगे। और ऐसे ही सुपर ऑसम कंटेंट के लिए हमारे चैनल super india को सब्सक्राइब कर दें और सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.